KNOWLEDGE CENTER 4U में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में हम लोग भारत के जो प्रमुख राजवंश होकर गए हैं उनके संस्थापक और उनकी राजधानियों के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में उस, इस विषय पर जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं तो वो सारे क्वेश्चंस इस वीडियो में हम लोग कवर करने जा रहे हैं। और एग्जामों में यहाँ से यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स। पूछ लिया जाता है कि हर एक वंश का संस्थापक कौन था, चंदेल वंश की स्थापना किसने करी थी, शुंग वंश का संस्थापक कौन था, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था। तो हिस्ट्री में जितने भी संस्थापक से क्वेश्चन बन सकते हैं तो वो क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? तो हर्यक वंश का संस्थापक था बिंबिसार। बिंबिसार ये मगध की गद्दी पर बैठा 544 ईसा पूर्व में। और इनके राज्य की राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी राजगृह। हर एक वंश की राजधानी थी राजगृह, ये भी आप लोग याद रखिए। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। शिशुनाग वंश का संस्थापक कौन था? तो शिशुनाग वंश का संस्थापक था शिशुनाग। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। शिशुनाग ने हर एक वंश का अंतिम शासक नागदशक को हराकर शिशुनाग वंश की स्थापना करी थी 412 ईस्वी सन पूर्व में। ठीक है, और आप लोग ये याद रखिए इसकी राजधानी कौन सी है? तो इसकी राजधानी है वैशाली। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंद वंश का संस्थापक कौन था? तो नंद वंश का संस्थापक था महापद्मानंद और इनकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। और नंद वंश का अंतिम शासक कौन था फ्रेंड्स? तो अंतिम शासक था घनानंद। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो मौर्य वंश का संस्थापक था चंद्रगुप्त मौर्य। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और चंद्रगुप्त मौर्य 322 ईसा पूर्व में ये राजगद्दी पर बैठा और इसने घनानंद को हराकर ये राजगद्दी पर बैठा था। ठीक है, और इनकी राजधानी क्या थी? तो इनकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। कण्व वंश का संस्थापक कौन था? तो कण्व वंश का संस्थापक था वासुदेव। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इनकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था? तो सातवाहन वंश का संस्थापक था सिमुक। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और सिमुक ने कण्व वंश के अंतिम शासक शिशुरमा को हराकर 60 ईस्वी सन पूर्व में ये राजगद्दी पर बैठा और इसकी राजधानी थी प्रतिष्ठान। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश का संस्थापक था श्रीगुप्त और इसने गुप्त वंश की स्थापना करी थी 240 ईस्वी सन में। और इनकी राजधानी कौन सी थी? तो इनकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमार वंश का संस्थापक कौन था? तो परमार वंश का संस्थापक था उपेंद्र। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इनकी राजधानी थी धारानगरी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
गढ़वाल वंश का संस्थापक कौन था? तो गढ़वाल वंश का संस्थापक था चंद्रदेव। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। और इनकी राजधानी कौन सी थी? कन्नौज। अभी नेक्स्ट देखते हैं। सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो सेन वंश का संस्थापक था सामंत सेन। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। और सेन वंश की राजधानी थी कौन सी थी फ्रेंड्स? राजधानी लखनऊ थी। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं। गुज्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? तो गुज्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक था नागभट्ट प्रथम। ठीक है, और इनकी राजधानी थी कन्नौज। अभी नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? तो राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था दंती दुर्ग। और राष्ट्रकूट वंश की स्थापना हुई थी सात सौ बावन ईस्वी सन में। और आपको राष्ट्रकूट वंश से ये याद रखना है फ्रेंड्स, विष्णु प्रथम। तो विष्णु प्रथम ने एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिरों का निर्माण कराया था। और राष्ट्रकूट वंश की राजधानी क्या थी? तो राष्ट्रकूट वंशों की, राष्ट्रकूट वंश की राजधानी थी मान्यखेट। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चोल वंश का संस्थापक कौन था? तो चोल वंश का संस्थापक था ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा, विजयालय। और विजयालय ने 850 ईस्वी सन में चोल वंश की स्थापना करी थी और इनकी राजधानी थी तंजोर। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सोलंकी वंश का संस्थापक कौन था? तो सोलंकी वंश का संस्थापक था मूलराज। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। और इनकी राजधानी थी अनहिलवाड़। फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। इस प्रकार के वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुषाण वंश का संस्थापक था कुजुल कडफिसेस। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और कुषाण वंश का कुषाण वंश का सबसे प्रतापी राजा था कनिष्क। ठीक है, अभी नेक्स्ट देखते हैं। चंदेल वंश का संस्थापक कौन था? चंदेल वंश का संस्थापक था नुनुक। और ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। 831 ईस्वी सन में नुनुक ने चंदेल वंश की स्थापना करी थी और इनकी राजधानी थी खजुराहो। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो पल्लव वंश का संस्थापक था सिंहवर्मन चतुर्थ। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। और पल्लव वंश की स्थापना की थी पाँच सौ पिचहत्तर ईस्वी सन में। ठीक है फ्रेंड्स, और इनकी राजधानी कौन सी थी? इनकी राजधानी थी कांचीपुरम। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुंग वंश का संस्थापक कौन था? तो शुंग वंश का संस्थापक था पुष्पमित्र शुंग। और इसने शुंग वंश की स्थापना कब करी थी फ्रेंड्स? आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो शुंग वंश की स्थापना कब करी थी और इसकी राजधानी क्या थी? इसकी राजधानी थी पाटलिपुत्र। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
चालुक्य, चालुक्य के बादामी वंश का संस्थापक कौन था? तो चालुक्य के बादामी वंश का संस्थापक था जयसिंह प्रथम। जयसिंह प्रथम ने चालुक्य के बादामी वंश की स्थापना करी थी और इसका राजधानी थी वातापी। अभी नेक्स्ट देखती है, चालुक्य बेंगी वंश का संस्थापक कौन था? तो उसका संस्थापक था विष्णुवर्धन। चालुक्य के बेंगी वंश की राजधानी थी बेंगी। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चालुक्य के कल्याणी वंश का संस्थापक कौन था? तो चालुक्य के कल्याणी वंश का संस्थापक था तैलप टू और इनकी राजधानी थी मान्यखेट। अभी नेक्स्ट देखते हैं, चौहान वंश का संस्थापक कौन थे? तो चौहान वंश के संस्थापक थे वासुदेव। और चौहान वंश की राजधानी कौन सी थी फ्रेंड्स? चौहान वंश की राजधानी थी अजमेर। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक और कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी सन में गुलाम वंश की स्थापना करी थी और इनकी राजधानी कौन सी थी फ्रेंड्स? तो इनकी राजधानी थी दिल्ली। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? तो खिलजी वंश का संस्थापक था जलालुद्दीन खिलजी। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और खिलजी वंश की स्थापना करी थी 1290 ईस्वी सन में और इनकी राजधानी थी दिल्ली। और फ्रेंड्स, हमने दिल्ली सल्तनत पे वीडियो बनाए हुए हैं, उनमें गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश, ये सारे वंश से अलग-अलग वीडियो हमने बनाई है। तो आप लोग हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियो भी देख सकते हो। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है और सारे क्वेश्चंस उसमें कवर किए गए हैं और इसी तरीके के क्वेश्चंस उन वीडियो में भी कवर किए गए हैं, उनमें डिटेल में आपको पता चल जाएगा खिलजी वंश और बाकी के वंशों के बारे में। ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? तो तुगलक वंश का संस्थापक था गयासुद्दीन तुगलक और गयासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना करी थी 1320 ईस्वी सन में और तुगलक वंश की राजधानी थी दिल्ली। अभी नेक्स्ट देखते हैं, सैयद वंश का संस्थापक कौन था? तो सैयद वंश का संस्थापक था फ्रेंड्स खिज्र खां। ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। और सैयद वंश की स्थापना हुई थी 1414 ईस्वी सन में और इनकी राजधानी थी दिल्ली। अभी नेक्स्ट देखते हैं, संगम वंश का संस्थापक कौन था? तो संगम वंश का संस्थापक थे हरिहर एवं बुक्का। तो ये दो भाई थे और इन्होंने संगम वंश की स्थापना करी थी 1333 ईस्वी सन में और 1333 ईस्वी सन में मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में संगम वंश की स्थापना की गई थी। और संगम वंश की राजधानी क्या थी फ्रेंड्स? वो थी विजयनगर। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहमनी वंश का संस्थापक कौन था? तो बहमनी वंश की स्थापना करी थी हसन गंगू ने और ये कब करी थी? तेरह ईस्वी सन में। और मोहम्मद मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में बहमनी वंश की भी स्थापना की गई थी। और बहमनी वंश की राजधानी क्या थी फ्रेंड्स? गुलबर्गा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो मुगल वंश का संस्थापक था फ्रेंड्स बाबर। बाबर ने 1526 ईस्वी सन में मुगल वंश की स्थापना करी थी और बाबर ने पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल वंश की स्थापना करी थी। इब्राहिम लोदी ये लोदी वंश का अंतिम शासक था। और फ्रेंड्स मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि दिल्ली सल्तनत पर हमने वीडियोस बनाए, तो उन वीडियोस में फ्रेंड्स हमने दिल्ली सल्तनत से जितने भी क्वेश्चंस एग्जामों में बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस उन वीडियो में कवर करें। तो फ्रेंड्स आप लोग वो वीडियोस भी ज़रूर देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उनकी लिंक डाल दूंगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भोसले वंश के संस्थापक कौन थे? तो भोसले वंश के संस्थापक थे छत्रपति शिवाजी महाराज और इनकी राजधानी थी रायगढ़। और फ्रेंड्स अगर आपसे क्वेश्चन बन जाए शिवाजी महाराज का जन्म कहाँ हुआ था, तो आंसर क्या होगा? चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन राइट देता है। कमेंट सेक्शन में फ्रेंड्स इसका आंसर आप दीजिए, ठीक है। और ये था हमारे वीडियो का आज का लास्ट का क्वेश्चन। तो आज के इस वीडियो में हम लोग ने प्रमुख तीस राजवंश देखे, भारत के प्रमुख तीस राजवंश देखे, उनकी राजधानियाँ देखी और उनके संस्थापक देखे। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो फ्रेंड्स तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। इस प्रकार के नए नए वीडियो हम लोग आपके लिए लाते रहेंगे और क्वेश्चंस के माध्यम से हम लोग आपको जितना भी एक्सप्लेन कर सके उतना एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।